किसान भी निश्चित तौर पे आप भी जो है दानेदार यूरिया और छोटे दाने वाला यूरिया दोनों को आपने देखा होगा, दोनों का यूज़ भी क्या होगा। बहुत से किसान भाई हैं जो दानेदार यूरिया को पसंद करते हैं और बहुत से किसान भाई हैं जो जो छोटे दाना आता है उसको पसंद करते हैं। तो आज की वीडियो में हम दोनों के बारे में थोड़ा जानने की कोशिश करेंगे। देखिए, मैं दोनों का यूज़ कर चुका हूँ और मेरा जो मानना रहता है कि अगर आप फ़र्स्ट डोज देते हैं तो वो छोटा दाना वाला ठीक है, सेकंड डोज के लिए ये ठीक रहता है। उसका रीज़न ये है कि छोटे जो दाने रहते हैं उसको ज़्यादा हमारे खेत में डालना पड़ता है, क्योंकि छोटे दाने ज़्यादा दूर तक जाते नहीं हैं। बड़ा दाना वाला क्या रहता है कि बहुत लंबा लंबा जाता है, ज़्यादा दूर तक जाता है, जिससे कि कम यूरिया में भी हो जाता है। सेकंड थिंग ये है, जो छोटे दाने वाला यूरिया है वो जो है बड़ा आसानी से घुल जाता है पानी में पड़ते ही, लेकिन इसको इस तरीके से जो है डिज़ाइन किया जा गया रहता है कि ये धीरे धीरे घुलता है पानी में, और इससे जो है सरकार का कहना है कि ये लंबे समय तक नाइट्रोजन जो है पूर्ति करते रहता है और छोटे दाने वाला जो है जल्दी से नाइट्रोजन दे देता है और बहुत जल्दी जो है ख़त्म हो जाता है। तीसरा जो है किसान का पसंद करने का रीज़न ये है कि छोटे दाना जो है हल्का सा नमी या फिर पानी पड़ने पर वो घुलना चालू हो जाता है, बड़ा दाना थोड़ा सा जो है कंट्रोल रखता है। तो ऐसे दो तीन कारण है, दोनों में भी जो है छियालीस परसेंट नाइट्रोजन होती है और दोनों में कोई अंतर नहीं है। अगर आप जो है न्यूट्रिशंस के मामले में देखें तो दोनों में जो है बराबर नाइट्रोजन भी रहती है। किसानों की अलग अलग मत और अलग अलग जो है पसंद रहती है। मुझे बोलोगे तो फ़र्स्ट टाइम छोटे दाने अच्छे लगते हैं, क्योंकि फ़र्स्ट टाइम जो है हमको थोड़ा सा अच्छा से नाइट्रोजन की पूर्ति करनी रहती है। सेकंड बार जब हम धान में डालते हैं तो हमको इतना ज़्यादा नाइट्रोजन देने की ज़रूरत नहीं रहती, तो बड़े दाने होने की वजह से जो है काफ़ी दूर जाते हैं, जिससे कि कम यूरिया में खपत होता है। सरकार का भी मानना है कि छोटे दाने वाले यूरिया को किसान ज़्यादा यूज़ मतलब ज़्यादा खपत करता है, ज़्यादा मात्रा में यूज़ कर लेता है, लेकिन वहीं अगर उसको जो है बड़े दाने वाला दिया जाए तो कम यूज़ करता है। ये जो है सरकार अपना रीज़न देती है। तो आप जो है नीचे में कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको कौन सा यूरिया पसंद आता है।